हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे paginations with the help of TanStack Query। जी हाँ गाइस, तो फाइनली वो घड़ी आ गई है जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि पेजिनेशंस को हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखो, पेजिनेशंस को इंप्लीमेंट करने के बहुत सारे तरीके, आप चाहो तो सिंपल जावास्क्रिप्ट की मदद से, रिएक्ट की मदद से, नेक्स्ट की मदद से, आप एंगुलर व्यू, कोई भी पीएचपी, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप उठा लो, वहाँ पे आप पेजिनेशंस को इंप्लीमेंट कर सकते हो एंड उनका फंडा भी सेम ही रहता है। बट मैं आज आपको ये बताऊंगा कि आप हमारा ये जो प्रोजेक्ट है उस पर आप पेजिनेशंस को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो with the help of TanStack Query. And for example मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो, we have a next button and then we have this previous button and हम जब जब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे हमारा जो डेटा है वो अपडेट होता जाएगा। बेसिकली हमें नेक्स्ट पेज मिलता जाएगा एंड बीच में आप देख सकते हो कि हमारा जो पेज का नंबर है वो हमें दिखाई दे रहा है। एंड then again जब हम प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो हमारे जो प्रीवियस पेज है वो हमें मिलेंगे। एंड प्रीवियस पे गाइस हमने और फर्दर गाइस कंडीशंस ऐड की है एंड that is कि अगर हमारा पेज नंबर वन या जीरो हो जाता है उसको हम फिर डिसेबल कर देंगे, क्योंकि आफ्टर जीरो बेसिकली जीरो से पहले कोई पेज होता भी नहीं है, zero is the starting point, तो तब वो डिसेबल्ड हो जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ये कॉन्सेप्ट कैसे हो रहा है वो आज आपको इस वीडियो में सीखने मिलने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले प्रीवियस वीडियोस को चेकआउट नहीं किया, complete React version 19 I highly recommend, please checkout कीजिएगा। एंड वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार लाइक, जो कि आप बहुत इजीली कर सकते हो। दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। सब्सक्राइबर टारगेट है seven lakh subscriber and we are very close to seven lakh subscriber, so please subscribe कर दीजिए, it's free. And source code भी मैं बिल्कुल फ्री में नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो या मैं चलूँगा यहाँ पे। अब कभी भी आप जब गाइस पेजिनेशंस को इंप्लीमेंट करने जाओगे तो कुछ चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कल की वीडियो में मैंने बताया कि ये जो डेटा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये कहाँ से हमें मिल रहा है? एपीआई से। कहाँ से गाइस हमें मिल रहा है? एपीआई। अब फर्दर इस पे मैं अगर क्लिक करता हूँ मुझे और एकदम इंपॉर्टेंट डेटा मिलता है, आई I mean mean, उसका पूरा डिटेल डेटा मिलता है, अगेन कहाँ से? फ्रॉम एपीआई, ठीक है। तो उसी तरीके से जब हम pagination यूज़ करेंगे, जहाँ पे वी हैव वन बटन, यहाँ पे पेज का नंबर एंड यहाँ पे नेक्स्ट, तो जब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो क्या होगा, मुझे और नेक्स्ट तीन page, I mean second page के मुझे और तीन डेटा आ जाएंगे। तो वो कहाँ से आ रहा होगा? ऑब्वियसली वो जो डेटा आ रहा होगा वो आ रहा होगा again from your API only. तो अब यहाँ पे भी हमें एपीआई कॉल का रिक्वेस्ट करना ज़रूरी है। एंड एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप कोई भी एपीआई के साथ खेल रहे हो, ये मेक श्योर करना है कि एटलीस्ट वहाँ पे ना pagination के लिए हमें बेसिकली pagination का सपोर्ट वहाँ पे हमें मिले, वरना ऐसे बहुत एपीआई है जहाँ पे pagination का सपोर्ट नहीं, आप दिमाग लगाते रह जाओगे भगवान क्यों नहीं हो रहा है ये, समझ रहे हो। तो वो pagination का सपोर्ट होना चाहिए आपकी उस पर्टिकुलर एपीआई में। एंड लकीली दो इस पे मैं pagination एग्जैक्टली तो नहीं बोलूँगा जेसन प्लेस होल्डर पे, बट हाँ हम यहाँ पे उसका यूज़ कर सकते हैं। कैसे मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना।
सो, इस पर मैं अब देखो इंडिविजुअल की कोई नीड नहीं है मुझे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब मुझे एक और एपीआई लगने वाला है and app dot J S X की मुझे कोई नीड नहीं है, खाली मुझे ये दो पेज की नीड है, ठीक है। अब ये मेरा एक यूएल है एंड ठीक इस यूएल के नीचे मैं चलूँगा, मैं एक डिप लूँगा, ठीक है। इस डिप के अंदर मुझे दो बटन्स लगने वाले हैं, मुझे दो बटन लगेंगे, एक होगा मेरे प्रीवियस के लिए, ठीक है, एंड दूसरा होगा मेरे नेक्स्ट के लिए, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ठीक इस जगह पे मैं एक पैराग्राफ ले रहा हूँ या एच वन या आप कह लीजिए let's go with H two, जहाँ पे हमारा जो पेज का नंबर है वो मुझे मिलेगा। अभी जो पेज का नंबर है वो डायनेमिक अपडेट हो रहा है एंड वो किसके बेस पे डायनेमिक अपडेट हो रहा होगा तो गाइस बताओ। रिएक्ट में अगर आप कभी भी काम करते हो and when it comes to your state management तो आपके पास एक सिंपल ऑप्शन यही है, गो विथ यूज स्टेट। अब ऐसा तो है नहीं कि अगर हम टेन स्टैक क्वेरी या React Query यूज़ करें तो अब मुझे यूज स्टेट यूज़ ही नहीं करना, ऐसा तो नहीं है। आप आपकी मर्जी ना, आपको जो सिंपल लग रहा है आप यूज स्टेट हुक की भी मदद लीजिए, टेन स्टैक क्वेरी की भी मदद लीजिए, दोनों का ब्लेंड करके काम कीजिए। So let's go with const, let's go with page number, ठीक है, let's go with set page number will be equal to your use state hook and by default मैं पेज नंबर रख रहा हूँ जीरो, ठीक है, एंड या let's go with zero only. अब ये जो पेज नंबर है वो मैं यहाँ पे पुट कर दे रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। सो इतना मैं करता हूँ and let me tell you one thing, मेरे पास एक क्लास का नाम है जो मैं पेश करना चाहूँगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो pagination सेक्शन एंड कंटेनर, क्योंकि मैं ऑलरेडी सी एस एस अप्लाई कर चुका हूँ। तो अगर मैं इतना करता हूँ एंड यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो कि गाइस यहाँ पे मुझे कुछ इस तरीके से वो डेटा दिखाई दे रहा है, ठीक है, previous zero and then next, ठीक है। अब जब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये जो पर्टिकुलर डेटा है उसका नेक्स्ट पेज चाहिए। एंड आप एक चीज़ ध्यान दो कि यहाँ पे पहला, दूसरा एंड then तीसरा, total we have three cards. तो जब मैं जब जाऊँगा सेकंड पेज पे तो मुझे वहाँ पे क्या डेटा मिलना चाहिए, मुझे डेटा मिलना चाहिए फोर, फाइव एंड then six, ठीक है। वहीं फिर से अगर मैं चलता हूँ मेरे तीसरे पेज पे तो वो आएगा सात, आठ एंड then नौ। अब ये डिपेंड करता है, हाँ, मैं फिलहाल सिर्फ तीन कार्ड दिखा रहा हूँ एक पेज पे तो मुझे इस तरीके से आ रहा है। अगर आप चार दिखाओगे तो वो थोड़ा सा अलग आ जाएगा, अगर आप पाँच दिखाओगे तो वो अलग आएगा। बट इसको हम इंप्लीमेंट कैसे करें, देखो बहुत ईजी है, फंडा समझना आप, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो एपीआई का यूआरएल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इतना डॉट कॉम, ये तो हमारा बेस यूआरएल है। उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट जो हम बार बार देख रहे थे, बट नाउ यहाँ पे आप एक चीज़ देखना बहुत इंपॉर्टेंट एंड that is ये जो पार्ट दिख रहा है ये देखो start equal to one and underscore limit equal to three. तो मैंने यहाँ पे लिमिट को तीन पे करके रखा है, that's why I am getting only three cards per page. सबसे पहली बात तो ये, ठीक है। आप इसको चाहो तो चार कर सकते हो, आप इसको चाहो तो पाँच कर सकते हो, तो उसके बेस पे चार या पाँच कार्ड मिलेगा। एंड ये जो स्टार्ट वाला जो दिखाई दे रहा है ना, ये आपका पेज का काम कर रहा है। जी हाँ गाइस, तो ये यहाँ पे इन्होंने बस स्टार्ट लिखा है, बट आप ये समझिए कि ये आपका पेज नंबर का काम कर रहा है। एंड पेज वन जब होगा तब आपको ये तीन दिखाई देगा, जब आप पेज टू करोगे तब आपको और उसके बाद के तीन दिखाई देंगे। तो मतलब ये कि ये जो वैल्यू है, ये जो वन है, इसको मुझे डायनेमिक बनाना है। सो, आशा करता हूँ गाइस आपको फंडा पता चल गया होगा। तो मैं क्या करूँगा, हमारा ये जो पर्टिकुलर कोड है, बाय द वे <laughs> ये वाला जो कोड है, हमने जब फर्स्ट टाइम डेटा हम फेच कर रहे थे तो देखो ना यहाँ पे ऑलरेडी मैंने वही करके रखा हुआ है। If you remember underscore start equal to zero and underscore limit equal to three, by default ये हमारा कोड ऑलरेडी है। मैं अब क्या करूँगा, जब मैं pagination इंप्लीमेंट करने जा रहा हूँ तो हमारा जो फर्स्ट वीडियो था how to get या how to fetch data using TanStack query, उसी को ही मैं अपडेट कर रहा हूँ अब, ठीक है। तो ध्यान से देखिए मैं क्या करूँगा, फेच पोस्ट है ये, इस जगह पे चल रहा हूँ मैं, इस जगह पे। अब ये सारे चीज़ों को मैं हटा रहा हूँ, इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। अब फेच पोस्ट पे वो पेज नंबर कौन सा है मुझे यहाँ पे बताना है इस जगह पे डायनेमिक, ठीक है। तो देखो मैं क्या करूँगा, लेट्स दिस टाइम मैं फंक्शन को पहले कॉल करता हूँ एंड then मैं उसको डिफाइन करूँगा, ठीक है। ध्यान से देखना, कल के वीडियो में मैंने इसका अपोजिट किया था। सो, अब फेच पोस्ट पे मैं जा रहा हूँ एंड यहाँ पे मेरा ये जो पेज नंबर है वो मैंने पास कर दी। By default it's zero and that's fine, मैंने जीरो रखा है। अब मैंने कल के वीडियो में भी आपसे ये एक बात कही थी कि जब भी आप क्वेरी फंक्शन के अंदर कोई भी फंक्शन को कॉल कर रहे हो एंड उसके अंदर अगर आप कोई भी आर्गूमेंट पास कर रहे हो तो ये गलत है, हम इस तरीके से नहीं कर सकते। So what we need to do, आपको एक फैट एरो फंक्शन इस तरीके से बनाना है, देन आपको इसको कॉल करना है, ठीक है। अब ये आपका काम हो गया, ये आपका काम हो गया है। अब मुझे क्या करना है, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है फेच पोस्ट में मैंने पेज नंबर पास कर दी है। अब मैं यहाँ पे चलूँगा, हमारा जो पहला वीडियो का डेटा था फेच पोस्ट, जिसमें कुछ नहीं, A P I dot get की मदद से डेटा यू आर एल को मैं हिट कर रहा हूँ एंड जो भी मुझे डेटा मिलता है अगर उसका स्टेटस कोड 200 है देन वो डेटा मुझे रिटर्न कर दीजिए, एल्स आप एक एम्प्टी स्क्वायर ब्रैकेट रिटर्न कर दीजिए। सिंपल, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, इट जस्ट अब ये जो पर्टिकुलर जीरो वाली वैल्यू है मुझे इसको डायनेमिक बनाना है, क्योंकि जब जब यूजर या तो नेक्स्ट या तो प्रीवियस पे क्लिक करेगा उसके बेस पे मुझे इस पे, पेज नंबर इधर वन टू थ्री, अगर प्रीवियस पे किया तो थ्री टू वन इस तरीके से। सो मैं यहाँ पे पेज एंड देन नंबर लिख रहा हूँ। अब ऑब्वियसली पेज नंबर मुझे यहाँ पे पहले गेट करना पड़ेगा इस तरीके से। सो आप फंक्शन को कॉल कर रहे हो, आपने एक आर्गूमेंट पास कर दी, एंड जब मैं उस फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूँ तब मैं अब उसको एज एन आर्गूमेंट मान के, सॉरी ये अब आपका एक पैरामीटर कहलाएगा, तो एक पैरामीटर समझ के मैंने गेट की एंड यहाँ पे मैंने पास कर दी, मेरा खत्म। एपीआई मेरा यही है, यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। अब पूरा का पूरा खेल अब आएगा कहाँ पे, इस जगह पे। जब आप बटन पे करोगे क्लिक, ध्यान से देखना, जब आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे तब क्या, तब क्या सिनेरियो होगा, ध्यान से देखना। जब आप क्लिक करोगे बटन पे, ठीक है, तो एक फैट एरो फंक्शन, अब यहाँ पे सेट पेज नंबर, आप क्या चाहोगे यहाँ पे कि एक से इंक्रीमेंट हो जाए, राइट। जब भी कोई नेक्स्ट पे क्लिक करेगा तो आपका पेज नंबर एक से इंक्रीमेंट हो, एंड द मोमेंट अगर वो इंक्रीमेंट होता है तो वो एपीआई कॉल होगा एंड वहाँ पे वो पेज नंबर जो पहले जीरो था वो वन हो जाएगा, राइट। तो आपका काम हो गया, नेक्स्ट तीन डेटा मुझे मिल जाएगा, राइट। तो अगर मैं यहाँ पे ये कर दूँ and that is page number plus one, अगर आप ये सोचते हो, ठीक है, लेट्स लेट्स ट्राई क्या जा रहा है, है ना, ट्राई करने में किसका क्या जा रहा है। सो, मैं अगर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, ओ माय गॉड, आपने नोटिस की या नहीं, बट आप एक चीज़ तो ज़रूर देख सकते हो एंड that is मेरा पेज नंबर वन हो गया। यहाँ पे मेरा पेज नंबर एक से अपडेट हो गई है। मैं वापस इसको टू कर, क्लिक करता हूँ एंड अगर आप देखोगे तो ये जो वैल्यू है यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसकी वैल्यू टू हो गई है। मतलब कहीं ना कहीं ये मेरा काम कर रहा है, कहीं ना कहीं मेरा ये जो कोड है काम कर रहा है, but there is a difference and that is कि ये तो आ, देखो ना, लाइक ये अभी भी वही है, वन टू थ्री ही है, समझ रहे हो। अगर हम यहाँ पे भी चलते, बेसिकली ये जो मेरा पार्ट है ना यहाँ पे, ये इतना छोटा दिखा, ये देखो पोस्ट कॉमा वन, तो बेसिकली ये काम कर रहा है लेकिन हो नहीं रहा है, ये एपीआई को ना अपडेट नहीं कर रहा है। मैं आपको बताता हूँ क्यों। अब कल के वीडियो में हमने क्वेरी की पढ़ी थी जहाँ पे हमें उसकी इतनी कोई नीड पड़ी नहीं, <laughs> ठीक है, बट अब यहाँ पे ध्यान से देखना क्या होगा। सबसे पहली बात तो जब आप पेज नंबर के साथ खेल रहे हो, कभी भी आप directly page number plus one मत करना, क्योंकि आप जब भी यूज स्टेट में जो अपडेटेड फंक्शन है वो आपको मिलता है ना, तो उसके अंदर भी आप और फर्दर डिस्ट्रक्चर कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको मिलता है प्रीवियस वैल्यू की प्रीवियस वैल्यू क्या थी उसकी, तो मेरी जो भी प्रीवियस वैल्यू थी प्लस वन मैं करना चाहूँगा, सिंपल, राइट। तो ये एक सिंपल सा फंडा था ये। अगर ये मैं करता हूँ एंड वापस मैं अगर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो अब आप देखो इसकी वैल्यू वन हो गई, वापस क्लिक कर दूंगा इसकी वैल्यू टू हो गई। I know वो बहुत छोटा है, आपको दिख नहीं रहा है, बट ये मेरा काम कर रहा है। बट ये जो पर्टिकुलर एपीआई है वो हिट नहीं हो रहा, वो इसलिए क्योंकि, क्योंकि हम जब ये query use query hook use कर रहे हैं, so we have something called query key, and query key में मैंने आपको कल भी बताया था कि ये जो एरे है इसके अंदर जो भी एलिमेंट्स होंगे, अगर उसकी वैल्यू अपडेट होती है या उसकी वैल्यू चेंज होती है, देन एंड देन ओनली वो इस पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करता है। बट इन आवर केस जब हम फर्स्ट टाइम इसको कॉल कर रहे हैं, ठीक है, तो पोस्ट यूनिक है एंड हमें डेटा मिल रहा है, बट जब मैं नेक्स्ट वाले को क्लिक कर रहा हूँ, बेसिकली नेक्स्ट के बटन को, तो ये बेसिकली इस फंक्शन को वापस कॉल नहीं कर रहा है क्योंकि वो नेक्स्ट बटन पोस्ट को तो कुछ कर ही नहीं रहा है। So now guys what we have to do, हमें ये जो पेज नंबर है कॉपी करना है, इसको भी अब आपको एक क्वेरी की बोल के पास कर देना। दिस इज इट, क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट या प्रीवियस पे क्लिक करूंगा तो मेरा ये जो बेसिकली देखो ना सेट पेज नंबर को अगर मैं अपडेट करता हूँ तो मेरा पेज नंबर अपडेट हो ही जाएगा, है ना। अब यहाँ पे मुझे उसको माइनस करना है इस तरीके से, ठीक है, एक एक माइनस कर दो, एक प्लस कर दो, इस तरीके से, राइट। तो अब क्या हो रहा है, हम पेज नंबर को भी मैंने बोल दी कि भाई अगर पेज नंबर की वैल्यू भी अगर अपडेट या चेंज हो रही है प्लीज़ अब इस फंक्शन को कॉल कीजिए। एंड ये फंक्शन अगर कॉल होगा तो वो पेज नंबर, लेट से मैंने सेकंड पे क्लिक किया, इसकी वैल्यू टू हो जाएगी, इसकी वैल्यू टू एंड बेसिकली इसकी वैल्यू इस तरीके से टू हो जाती है। तो अब हमारा जो पेज है वो स्टार्ट होगा फ्रॉम सेकेंड, तो उसके बेस पे मुझे वो सेकेंड पेज के तीन डेटा वो दिखा देगा। तो ये इस तरीके से काम करता है, ठीक है। यही है क्वेरी की एंड pagination में ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि अब आपके माइंड में एक डाउट ये था कि हमारा ये जो सेट पेज नंबर है ये तो हम अपडेट कर रहे हैं एंड जब भी इसको हम अपडेट करते तो मेरा पेज नंबर अपडेट होता है, जिसके कारण हमारा ये जो रिएक्ट कंपोनेंट है वापस री रेंडर होता है। बट इन रियलिटी जब आप टेन स्टैक क्वेरी यूज़ कर रहे हो तो ये काम नहीं करता, ऐसा कुछ भी नहीं है। अनटिल एंड अनलेस आपके क्वेरी की में जो वैल्यू आप पास कर रहे हो वो अगर चेंज होगा तो ही ये आपका री रेंडर होगा, बनना नहीं होगा। अगर री रेंडर हुआ भी, राइट, एक सेकेंड, री रेंडर होता है, ये जो पार्ट है करने से री रेंडर होता है, डेट्स वाई यहाँ पे जो आपकी वैल्यू है पेज नंबर एक दो तीन अपडेट हो रही थी, लेकिन वो ये पर्टिकुलर फंक्शन को वो वापस कॉल नहीं करता है। इस पर्टिकुलर फंक्शन को वापस कॉल करने के लिए आपको यहाँ पे पेज नंबर या जो भी वैल्यू आप चाहते हो कि भाई जब भी वो चेंज हो ये फंक्शन कॉल हो, तो आपको क्वेरी की के अंदर उसको पास करनी पड़ेगी and this is your query key, ठीक है। बस यही एक चीज़ था। यहाँ पे देखो तीन चार पाँच आ गया, वापस क्लिक करूंगा चार पाँच छः, वापस क्लिक करूंगा पाँच छः सात। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, pagination मेरा काम कर रहा है इस pagination मेरा एकदम परफेक्ट काम कर रहा है, बट बस एक प्रॉब्लम ये है कि मैं उस पेज को एक से इंक्रीज कर रहा हूँ, बट इन रियलिटी मुझे कितना इंक्रीज करना था, देखो ना पाँच छः सात क्लिक करूंगा तो अब वो छः सात आठ हो जाएगा, छः सात आठ। तो यहाँ पे बस एक गड़बड़ हमने ये की कि हम वहाँ पे सिर्फ तीन दिखा रहे हैं, राइट। तो मैं ये बोलूँगा प्रीवियस जो भी डेटा मेरा रहा होगा प्लस थ्री, तो बाकी के जो तीन डेटा है वो आप दिखाइए। एंड जब आप माइनस करोगे तो जो तीन डेटा आपको दिख रहे हैं उसको माइनस करके उसके प्रीवियस तीन डेटा आप दिखाइए। ये इसका लॉजिक है। जैसे प्लेस होल्डर में अगर आप तीन कर रहे हो तो इस तरीके से, अगर आप पांच दिखा रहे हो तो प्लस फाइव माइनस फाइव करना पड़ेगा। फंडा समझे क्या हो रहा है, जब मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा, ठीक है, फिलहाल मैं प्लस वन कर रहा था, तो हो ये रहा था कि हम जो पेज नंबर समझ के कर रहे, बट वो पेज नंबर नहीं था, वो एक पोस्ट का नंबर है कि कौन से पोस्ट नंबर से स्टार्ट करना है। तो जब मैंने वन कर दी तो क्लिक करने के बाद जो पोस्ट नंबर वन टू थ्री था अब वो two three and then four हो गया, क्योंकि लिमिट तो चार ही है यहाँ पे।
लिमिट तो सॉरी तीन ही है, ठीक है। तो डेट्स वाई ये जो स्टार्ट है ना, मैं बोल रहा हूँ कि फर्स्ट क्लिक पे आप जीरो वन टू थ्री दिखाइए, सेकेंड क्लिक जब मैं करूँगा तो जो भी प्रीवियस डेटा प्लस थ्री, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री। तो इससे होगा ये कि ये तो गाइस जीरो इंडेक्स नंबर से स्टार्ट हो रहा था, तो फोर फाइव एंड then six मिलेगा। फिर जब मैं वापस क्लिक करूँगा, थर्ड टाइम जब मैं क्लिक करूँगा तो मैं मेरे को सिक्स नंबर से चाहिए होगा। तो ये गाइस इस तरीके से ये काम कर रहा है, सिंपल, बस minus three and plus three आपको करना था यहाँ पे, बस मेरा काम हो गया। रिफ्रेश कर रहा हूँ एंड फॉर सम रीज़न ये जीरो मुझे मिल रहा है तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मैं पैराग्राफ ही कर देता हूँ इसको पी, एटलीस्ट डेटा तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे जीरो। ये देखो तीन, ठीक है, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। बट प्रॉब्लम अब ये है कि यहाँ पे वो पेज नंबर नाइन बता रहा है, जबकि इन रियलिटी मेरा जस्ट ये चौथा पेज नंबर है आई गेस, राइट। तो मुझे अब इसको टैकल करना पड़ेगा। मैं क्या बोलूँगा, मेरा जो भी पेज नंबर है डिवाइडेड बाई आप थ्री कर दीजिए, ठीक है। तो आप ध्यान से देखना, अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो फर्स्ट टाइम ये जीरो है, फिर मैं क्लिक करूँगा वन, फिर मैं क्लिक करूँगा टू, बट इन रियलिटी ये मेरा थर्ड पेज है ना कि सेकंड पेज है। समझे क्या बोल रहा हूँ मैं? फर्स्ट टाइम ये आपका जीरो है, तो एक काम करते हैं ना, जब फर्स्ट टाइम जीरो है तो भाई आपका ये जो है रहो आप, लेकिन एट द एंड में ना जो भी आपकी वैल्यू होगी प्लस वन कर देना, बस इतना मैंने बोला। अब परफेक्ट, सी मेरा काम हो गया। So now we are in a first page जहां मुझे एक दो तीन दिख रहा है, बट द मोमेंट मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, now I am in my second page जहां पे मुझे चार पाँच छः दिख रहा है। क्लिक करूंगा, now I am in third page सात आठ नौ एंड बूम गाइस, सी मेरा काम हो गया। सो प्रीवियस पे क्लिक करूंगा तो सेकंड पेज चार पाँच छः, और प्रीवियस करूंगा तो फर्स्ट पेज एक दो तीन, और माइनस करूंगा तो देखो गाइस अब जीरो पे चला गया। अब यहाँ पे मुझे वो कंडीशन लगाना है एंड that is disable वाला लगा देते ठीक इसी जगह पे, ठीक है। एंड कब मुझे डिसेबल करना है, मैं ये बोलूँगा भाई अगर मेरा पेज नंबर की वैल्यू जो है if it is triple equal to zero, the moment अगर वो जीरो हो, जीरो भी क्या, अगर ये वन होता है, क्योंकि वन के नीचे तो हम जा नहीं सकते, तब गाइस आप इसकी जो वैल्यू है उसको ट्रू कर दीजिए, ठीक है। या तो आप ये वाला कंडीशन लगा दो एंड ऑपरेटर, इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। अब इसको एक बार मैं रिफ्रेश करूंगा and guys I just realise कि ये कंडीशन <laughs> क्या सोच के दिया मैंने पता नहीं, बट uh, हम पेज नंबर ना बाय डिफॉल्ट वो जीरो से स्टार्ट हो रहा है, if you remember page number तो जीरो है ना फर्स्ट टाइम तो, राइट। एंड द मोमेंट वो जीरो हो जाएगा तो let's go with ternary operator, एक second, let's go with the ternary operator. अगर जीरो होता है तो भाई आप इसको डिसेबल कर देना बटन को, नहीं तो फॉल्स रहने दो, डिसेबल मत करो, ठीक है। सिंपल कंडीशन लगाए ना, पेज नंबर अगर जीरो है तो आप इसको डिसेबल कर देना ताकि हम फर्दर उस पर क्लिक ना कर सके, एल्स फॉल्स आप रहने दीजिए। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, नेक्स्ट नेक्स्ट, ठीक है। अब एक चीज़ नोटिस करना, जब भी मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ पहले लोडिंग टेक्स्ट आता है, फिर मुझे डेटा आता है जो कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लग रहा है, but at least previous, previous, previous and boom guys, अब वो क्लिक नहीं हो रहा है क्योंकि वो डिसेबल हो चुका है। फिर रिमेंबर, अब यहाँ पे देख लो, एक सेकेंड मैं वापस दिखाता हूँ आप लोगों को इस जगह पे, ध्यान से देखो, ये नेक्स्ट कितना क्लियर दिख रहा है, बट ये प्रीवियस में जो पी आर ई वी का जो टेक्स्ट का जो कलर है वो हाइड हो चुका है। वो जस्ट मैंने बैकग्राउंड कलर ही ऐसा दिया कि आपको दिख रहा है, बट वो डिसेबल हो चुका है। बट जब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ for the very first time, ठीक है, तो लोडिंग, फिर लोडिंग, फिर ये आता है ना। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है हमारे पास, जब भी आप नेविगेशन बेसिकली pagination का यूज़ कर रहे हो, तब यहाँ पे ना प्लेस होल्डर डेटा करके एक डेटा आता है, बेसिकली एक प्रॉपर्टी है जिसमें एक वैल्यू है that is keep previous data, समझे। एंड बाय द वे ये जो चीज़ है, कॉमा नहीं, सॉरी सेमी कॉलम नहीं, कॉमा लगेगा, एंड टॉप पे आपको इसको भी इंपोर्ट करना पड़ता है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि आप जब डेटा को फेच कर रहे हो तो जो मेरे प्रीवियस डेटा है आप उसको एज इट इज़ रखिए, एंड जैसे ही नया डेटा आता है तभी आप अपडेट कीजिए। लोडिंग टेक्स्ट दिखाने की नीड नहीं है क्योंकि वो अच्छा एक्सपीरियंस नहीं दे रहा है, राइट। तो ये हमने बोला। अब अब चाहो मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ, ठीक है, ये देखो लोडिंग कभी भी आपको नहीं मिलेगा। दो अगर डेटा पाने में डिले लग रहा है उसी पेज पे रहेगा वो, 10 11 12 ही रहेगा, जैसे ही डेटा आएगा तभी वो अपडेट करेगा। ये देखो 13 14 15, थोड़ा सा टाइम ले रहा है। पहले क्या हो रहा था, लोडिंग टेक्स्ट आता था and the moment data update हुआ तभी आ रहा था, बट अब मेरा ये काम कर रहा है। And this is how your paginations work. So guys, फंडा जो मैंने आज इस वीडियो में अपनाया है, तो आप चाहे कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उठा लीजिए, होता यही है। नेक्स्ट पे क्लिक करने पे आपको नेक्स्ट पेज जाना है एंड कितनी कार्ड्स है उसकी वैल्यू आपको अपडेट करनी है। प्रीवियस जाना है, प्रीवियस एक बार जीरो गया तो उसको फिर डिसेबल कर देना है। पेज नंबर अगर आपको दिखाना हो तो आप दिखा सकते हो। आपके माइंड में आ रहा होगा यार जैसे गूगल में 1 2 3 4 5 इस तरीके से 9 आता है, देन डायरेक्टली 10 आता है। इफ यू वांट वो भी आप कर सकते हो, जस्ट आपको यहाँ पे फिर लूप लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें एटलीस्ट अगर आप इतना भी कर रहे हो खुद से, you know अपने दिमाग लगा के, तो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो आपको पता चल गया। सो, uh, बताना चाहूँगा कि इसमें pagination के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, एक पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट, तो उसको चेकआउट नहीं किया तो वंस अगेन उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। एक तो वो तरीका आपको पता चलेगा कि मैंने कैसे रिएक्ट में यूज़ की एंड एक ये टेन स्टैक क्वेरी में कैसे यूज़ की, तो आप दोनों को कंपेयर भी कर सकते हो। बट आई होप कि आज आपको कुछ सीखने मिला होगा, बहुत मज़ा आया होगा, है ना। तो गाइस वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए यार, एटलीस्ट लाइक तो कीजिए, बिल्कुल फ्री, क्लिक ही तो करना है, ना आपका पैसा जा रहा ना मुझे कोई पैसा आ रहा, लेकिन एटलीस्ट आपके लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिल रही है, वीडियो की रैंक बढ़ेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो जाएगी, उनकी हेल्प हो जाएगी। क्यों ना मिल के सबकी हेल्प करें, है ना। खाली अपने में लाइक सीख लिया और किसी को बताना नहीं, खुद ही पैसे कमाऊंगा, ये मेंटेलिटी नहीं रखना है आज के ज़माने में। ज़माना गाइस बहुत एडवांस हो चुका है, आपको लगता है कि मैंने तो ये सीख ली, बाकी लोग भी कहीं ना कहीं से सीख ही चुके ऑलरेडी, ठीक है। तो जस्ट आपको पॉजिटिव थिंकिंग एंड जितना आपको नॉलेज है लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना नॉलेज आपके साथ शेयर करे एंड एक पॉजिटिव इंपैक्ट रहेगा ये, ठीक है। सो गाइस बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे एंटायर यूट्यूब वीडियोस का Source Code चाहते हो, अब complete H T M L, C S S, JavaScript, React, Node, Express, MongoDB, MySQL, P H P, dynamic website, ये वेबसाइट वो वेबसाइट, सब कुछ सिर्फ और सिर्फ ₹249 रुपीज़ में मैंने आप लोगों के लिए सेल रखा है। आप इसको चेकआउट कर सकते हो, मुझे बहुत खुशी होगी, लाइक मोटिवेशन मुझे ऑब्वियसली मिलेगा, हिम्मत मिलेगी। तो आप इसको भी ज़रूर बाई कीजिएगा, है ना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एंड कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड बताना चाहूँगा now guys our next target is 7 lakh subscriber and we are very close to 7 lakh subscriber. Please subscribe कर दीजिएगा ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.